आज मैं आपको यह बाला डिजाइन बताऊंगी और यह राइट साइड है और इसकी रॉंग साइड है ते डिजाइन आप देख पा रहा हूंगे जेंट स्वेटर में लेडी स्वेटर में काडी गन में बच्चों के स्वेटर में किसी में भी आप इसे डाल के बना सकते हैं त पाच फंदे पाच फंदे पाच फंदे करके यह हमारा डिजाइन बनाऊ हुए है इसके लिए मैंने फंदे डाले हुए है और हमारी उल्टी सलाई है हुआ हम इसोंटी सलाई को पूरा उल्टा वनलेंगे ऐसे तो यह सारे फंदे हम पुल्टे भूलेंगे, यह हमने 17 फंदे डाले हैं इसमें, यह पांच-पांच फंदो का डिजायन है, तो यह पूरी सलाई हमारी पुल्टी भूल जाएगे, तो बुल्टी सलाई हमारी बुन गई है, इस़ी फंद गूंज है, पहला फंदा जाएगे, तो यह पूरी सलाई के जितने भी फंदे हैं, तो हमें तीन बार लंच के अईसे बुन जाना हैं. एक दो तेन तीन बार धागा लपेतना फंदा बुन लेना है दो तेन एक दो तेन ते सारे फंदे हमें इसी तरीके से बुनते हुए पूरी सलाई कम्पलीट करना है तीन एक दो एक दो तीन एक दो तीन ऐसे धागा लपेटना आप और फिर धागा लपेटके एक फंदा बुन लेना है तो जितने भी फंदे हैं इनको हम इसी तरीकके से पूरा बुंते हुए पूरी सलाई को ऐसे बनाएंगे और लास्ट में एक फंदा इसको इसे उतार लेंगे, जो हमने फंदे बनाये थे इनको खोलेंगे, ऐसे दो, तीन, चार, पाँच, पाँच फंदे खोलेंगे, और इस निडल पे लेके इनमें पाँच फंदे बनाएंगे, इस एक, फिर धागा लपेटा, तीन, फिर धागा लपेटा, चार, और पाँच, पाँच फंदे बन गए और इस सारे फंदे उतार देंगे, फिर ये पाँच फंदे खोलेंगे, ऐसे एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच फंदे खोल लिए और इसी मेंसे पाँच फंदे बनाना है, ऐसे एक, धागा लप को 3 स्ट पंड यह यह वेद फंड में फिर कैम फिर चार के आज बाशे का साथ और करिए या स्ट विसुन सती तरीके संध्क फिर खन शेनि आतर कराई ऐसे, stands, फ्रूं, आहिए, स्ट is To bisa सिधी शिधी हैं सिद्ही से बनाए ऐसे फंधा उतारेंगे और सारे फंद सीधे बंते हुए गम्प्लीट करेंगे सायरे फंद एक पुरी सलाई के सारे फंदे इस तरीकी से सीधा बनते हुए लास्ट में फंदा इसको भी न सीधा बन लेगा तेर जायन हमारा स्टेलके से बन गया उल्टी सलाई पूरी उल्टी बनाई जाएगे सारे फंदे उल्टे बनाई पूरी सलाई बन गया अब सीधी सलाई और फिर उसी तरीके से जाएगी जैसे हमारी रोव बन गई थी इसी तरीके से पूरी सलाई फिर जाएगी एक बार फिर से देखते हैं तो ऐसे एक फंदा उतार लिया एक इन सारे फंदों में एक एक में तीन तीन बार धागा लपेटेंगे ऐसे हर फल देने एक दो तीन फिर एक दो तीन सारे फंदों में ऐसे धागा तीन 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 बार लपेटें वह बुनते वह जाएंगे तीन दो, तीन, एक, दो, तीन, ऐसे पूरी सलाई के फंदे बंते हुए जाएंगे, हर फंदे में तीन-तीन बार धागा ऐसे लखेटेंगे, तीन, दो, तीन, और लास्ट में एक फंदा सीधा बनेंगे, तो हमारी ये दूसरी डिजाइन बन नहीं है, तो पहला फंदा इसे उतारेंगे, उसके बाद इक पांच फंदे खोलेंगे, ऐसे एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच, पांच फंदे इस सलाई पे लेंगे, और इनमें इसे पांच फंदे बनाएंगे, ऐसे एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच फंदे बन गए, इसी तरीके से फिर पांच फंदे खोलेंगे, और फिर सलाई पर लेके पांच फंदे बनाएंगे, एक, दो, तेन, चार, पांच, ऐसे ही फिर कोलेंगे पांच फंदे, और फिर इनमें से पांच फंदे बनाएंगे, दो, तेन, चार, पांच, तो यह पांच फंदे बन गए, लास्ट में एक फंदा, तो हमारे दूसरा डेजाइन बन गया, एसी के उपर से हम फिर सिधी सलाई बनाएंगे, ऐसे, इसके उपर से, फिर सिधा बनते हुए, पूरी सलाई को ऐसे, कम्प्लीट करेंगे, पूरी सलाई हमारे सीधी बन गई है, लास्ट में एक फंदा सीधा, यह डिजाइन हमारा बन गया है, जैसे हमारा यह डिजाइन बना था, उसी तरीके से, यह डिजाइन बना है, आपको यह डिजाइन कैसा लगा, मेरे बताने का तरीका आपको कैसा लगा, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, तो वीडियो को लाइक, सेर और चैनल को सब्सक्राइब करें, धन्यवाद,